Welcome friends, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोग का स्वागत है। लोकतंत्र की बिहार में आज सरेआम सड़कों पे हत्या की गई और वो भी मासूम वो छात्र जो बिल्कुल शांतिपूर्ण ढंग से अपनी बातों को रख रहे थे, वो तो वहाँ पे जमा भी नहीं हुए थे। बैरिकेडिंग के वजह से वहाँ पे भीड़ लगा था और उल्टे इन पर आरोप लगा करके इनको जेल कर दिया गया। इनके आंदोलन को सुनियोजित ढंग से तोड़ने की कोशिश की गई, लेकिन ये आंदोलन अब टूटेगा नहीं, बल्कि इस घटना के बाद और तेज होगा। लेकिन फिलहाल आपको सपोर्ट करना होगा दिलीप भाई को बाहर निकालने के लिए, उसके बाद आगे की बातें होंगी। आज पूरे दिन के घटनाक्रम का हम यहाँ पे जिक्र करेंगे और बताएंगे कि अभी वर्तमान में दिलीप जी की क्या हालत है, आगे की क्या प्रक्रिया है है कि, और उसके बाद फिर आंदोलन का क्या रुख रहेगा। दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि आज तय समय के अनुसार पटना कॉलेज से छात्रों का पूरा जत्था निकला था अपनी बातों को रखने के लिए, अपनी मांगों को रखने के लिए सीएम हाउस तक वो जाने वाली थी और वहां मिलकर उनको ज्ञापन सौंपने वाला था। तो ये लोग बिल्कुल पूरे जोश के साथ वहां से निकले थे। विभिन्न कोचिंग संस्थानों, मुसल्लापुर हाट, नया टोला पटना, इन मार्गों से होते हुए गुजरते हुए जब वो पटना गांधी मैदान के पास पहुँचते हैं तो वहाँ पर उन लोगों को रोक दिया जाता है। पहले से ही वहाँ पर बैरिकेडिंग करके रखी जाती है और आपको पता होना चाहिए कि वो प्रशासन जो ये कहती है कि एक तरफ से कि आपने आंदोलन के लिए परमिशन नहीं लिया, दूसरी तरफ से वही कहती है कि हम आंदोलन का परमिशन नहीं देंगे आपको रोड जाम करने के लिए, जबकि वो रोड प्रशासन के बैरिकेडिंग के वजह से जाम हुआ था, ना कि छात्रों के आंदोलन की वजह से। छात्र बिल्कुल शांतिपूर्ण ढंग से चलते जा रहे थे। आपने विभिन्न वीडियो में भी आज देखा होगा किस तरह से छात्र नेता अपने माइक से अनाउंस कर रहे थे और बोल रहे थे कोविड प्रोटोकॉल का फॉलो कीजिए, कोई भी इधर उधर का काम नहीं कीजिए, और छात्र बिल्कुल शांतिपूर्ण ढंग से जा रहे थे। और छात्रों का इतना हुजूम जैसे ही गांधी मैदान के पास पहुंचता है, गेट नंबर बारह के पास, तो वहां पे उन लोगों को पहले से ही जो बैरिकेडिंग की जाती है, भारी संख्या में दल बल के साथ पुलिस और मजिस्ट्रेट वहां पहले से ही मौजूद रहता है और वहां उसको घेर लेती है और बोलती है कि आप जो है यहाँ से आंदोलन को भंग कीजिए, वापस हो जाइए। और वहीं पे इन लोगों को बार बार प्रेशराइज किया जाता है कि आप वापस हो जाइए, तितर बितर होइए। वहाँ पे वाटर कैनन थे, आंसू गैस वाले आ, मतलब कि गाड़ी थी, वैन था और हर तरह का पुलिसिया मतलब कि जमावड़ा वहाँ पे लगा हुआ था। तो जानबूझ के वहाँ पे बैरिकेडिंग की जाती है। अब इस वजह से वहाँ पे ट्रैफिक की समस्या उत्पन्न होती है। तब छात्रों को बोला जाता है कि आप एक तरफ से खाली कर दीजिए। आपने वीडियो देखा होगा, वहाँ पे छात्र नेता दिलीप कुमार बोलते हैं कि ठीक है, आप एक तरफ से खाली करके आप जाइए, हम इस तरफ से होते हैं। और वहाँ पे बोले थे कि ठीक है, आप इतना भी नहीं करते हैं, आपको हमको बाहर भी नहीं जाने देते हैं, मतलब कि यहाँ से मिलकर नीतीश कुमार को या फिर मुख्यमंत्री को या प्रशासन के अधिकारी को अपनी मांग को रखें, तो ठीक है, आप यहीं पर मेरी मांग रख लीजिए, ठीक है ना। लेकिन तभी तक उनके जो अधिकारी होते हैं, जो मजिस्ट्रेट होते हैं, उनको बात आती है, फ़ोन आती है, ऊपर से कॉल आता है। जी हाँ, ऊपर से कॉल आता है और इस बात की पुष्टि खुद दिलीप कुमार जी ने कंफर्म किया है कि हाँ, वहाँ से भी हमको ऐसी ऐसी ही बात हुई थाना में कि ऊपर से कॉल आए, इसलिए आपको गिरफ्तार किया गया है।
जो वहाँ के लोग हैं उनसे जो बातचीत हुई है उसके आधार पर दिलीप जी ने ये बात बाहर आपको भिजवाई है। तो इस तरह से चीज़ें हुई और उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो ये बिल्कुल पहले से ही सुनियोजित था और इस गिरफ्तारी में आप जानकर हैरान होंगे कि Bpssc का इसमें कहीं ना कहीं बहुत बड़ी संलिप्तता है, क्योंकि ये आयोग जानती थी कि इसका जो आंदोलन का जो मेन मुद्दा है ग्यारह सूत्री मांग में ओ एम आर और आंसर की जारी करना, वो Bpssc के लिए ही है और इसीलिए ये पहले से ही सजग थी, ठीक है ना। और आपको एक और बात की बहुत ही हैरानी होगी, जो अभी हाल ही में बिहार में जो एक फरमान जारी किया गया था सरकार के द्वारा कि आप किसी भी तरह का प्रदर्शन करते हैं या धरना करते हैं तो उसमें आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, आपके विरुद्ध एफआईआर कर दिया जाएगा और आपको सरकारी नौकरी या ठेका नहीं मिलेगा। लेकिन वहाँ पे फिर डीजी उसमें सफाई देते हैं कि सिर्फ और सिर्फ उपद्रव करने पर ही, सरकारी क्षति को तोड़फोड़ करने पर, नुकसान पहुँचाने पर, जबकि इस आंदोलन में ऐसा कुछ भी नहीं था। यहाँ पर लड़कियाँ भी थीं, हर एक तरह के कैंडिडेट थे और बिल्कुल शांतिपूर्ण ढंग से हो रहा था। फिर भी चूंकि सब कुछ सुनियोजित था, सरकार आपके पास है, पावर आपके पास है, सब कुछ आपके पास है, तो पुलिस आरोप यहाँ पर किया गया और फिलहाल इनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो इनको और छात्र पर भी धौंस जमाया गया कि आप इस चीज़ से हट जाइए, नहीं तो आपका करियर खराब हो जाएगा। खैर, इस तरह से वहाँ से तरबितर कर दिया गया सबको और छात्र नेता दिलीप कुमार को गिरफ्तार करके आपको पटना गांधी मैदान थाना में रख दिया गया। वहाँ पे छात्र इकट्ठा भी हुए बाद में और उनको छुड़ाने के लिए दबाव भी बनाए। लेकिन चूंकि आपको पता है कि एक बार जब इस पूरे प्रोसेस में आ जाने के बाद सरकार के पास या पुलिस प्रशासन के पास बहुत तरह के कानून लॉज होते हैं तो तत्काल आप पर थोप दिए जाते हैं और यही हाल दिलीप जी के साथ भी हुआ। हालांकि वर्तमान में दिलीप जी बिल्कुल ठीक है, उनके साथ कोई ज्यादती या इस तरह की चीज़ें नहीं हो रही हैं अंदर, वो बिल्कुल ठीक है जो वहाँ के लोग वहाँ बताए हैं वर्तमान में। लेकिन उन पर चूंकि गिरफ्तार करके लाया गया है तो वर्तमान में स्थिति यही बन रही है कि उनको कोर्ट का सहारा लेना पड़ेगा। तो उन्होंने अपील भी जारी की थी, अपना जो उनका छात्र एकता मंच करके जो टेलीग्राम पर उनका जो आ, मतलब कि ग्रुप है, वहाँ पर उन्होंने ये अपील भी की थी। वहाँ पर उन्होंने बहुत सारी चीज़ें भी की थी कि जिसमें वित्तीय मदद की बात की थी, वकील की बात की थी और तरह की तरह की बात। तो अब सबसे पहला काम जो है दिलीप जी को किसी भी तरीका से हर हाल में बाहर करना, जी हाँ, और इसके लिए तैयारी चल रही है, कोशिश में हर एक कोई अपने अपने स्तर से लगे हुए हैं। अब कल ही इसके बाद में आप पता चल पाएगा कि उनको किस तरह से बाहर लाया जाएगा। लेकिन दिलीप जी ने जो मैसेज भेजा है आप लोगों के लिए वो ये कि अभी आप लोगों को घबराना बिल्कुल भी नहीं है इन चीज़ों से। हाँ, वर्तमान में थोड़ा सा डिले हो रहा है, लेकिन आपका आंदोलन नहीं रुकेगा, बल्कि ये आंदोलन और तीव्र होने वाला है। जी हाँ, और तीव्र होगा, बल्कि ये आंदोलन कहीं ना कहीं अपने लक्ष्य की तरफ बिल्कुल सही दिशा में जा रही है, इसलिए प्रशासन इस तरह से बेचैन हो गया है, इस तरह से वो आ, पुलिस गिर्दी पर, गुंडागर्दी पर उतर आई है, कानूनों का सरेआम उल्लंघन कर रही है, उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। लेकिन इससे आपको घबराना नहीं है। पहला काम है दिलीप जी को हर हाल में किसी तरह से बाहर लाना है। उसके बाद उनसे जो आ, उन्होंने जो मैसेज आप लोगों के लिए भेजा है कि वर्तमान में अभी आप लोग शांत रहें, उनको जिस तरह से आप मदद कर सकते हैं कीजिए, वित्तीय मदद कीजिए, वहाँ पे यदि आप कुछ कर सकते हैं वो सारा डिटेल उनके टेलीग्राम चैनल पे है, वो करते रहिए, उसके लिए घबराइए नहीं। ये जैसे ही बाहर आते हैं उसके बाद आंदोलन को और सुनियोजित ढंग से तेज़ किया जाएगा। और वर्तमान में जो मेन मुद्दा ओ एम आर और जो आंसर की कार्बन कॉपी, वो सबसे बहुत बड़ा मुद्दा है। आप पास फेल की बात नहीं करते, आप स्कैम की बात नहीं करते, ये एक ऐसा मुद्दा है जो हर एक छात्र का या तो वर्तमान में उनसे हित जुड़ा हुआ है या आने वाले समय में उनका हित जुड़ेगा। तो इसको आगे ले जाना है, दिलीप जी ने कहा है, इसे घबराना नहीं है, आप लोगों को घबराना भी नहीं है। वर्तमान में बस उनको बाहर आने की बात है, उसके बाद आगे किया जाएगा। तो इसके लिए अभी आप लोगों को कुछ कुछ करना भी होगा, ठीक है ना।
Welcome friends, Amsingh Fondness.
ये आंदोलन भी और तेज होने वाला है, तो आपको क्या क्या करना है उसमें कुछ कुछ सावधानियां हैं, जैसे कि आप लोगों को आ, मतलब कि जहाँ पर भी हो इस मैटर को उठाइए, ठीक है ना। उसके बाद आपको ट्विटर पर भी है तो ट्विटर पर इसको ट्रेंड कीजिए, ठीक है ना। और जो कोचिंग संस्थान है, जो लोग हैं वहाँ पे जो इससे जुड़े हुए हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम से, उनसे सपोर्ट मोरल और जिस तरह से सपोर्ट हो वो कीजिए, ठीक है ना। शांत शांत रहिए, शांतिपूर्ण ढंग से ही इसको आगे करना है, सब कुछ करना है। वर्तमान में सबसे पहले तो उनको बेल लेना है, बाहर निकलवाना है, उसके बाद ही आगे की ये बात होगी। दिलीप जी बिल्कुल ठीक है, उनके साथ कोई ज्यादती नहीं की जा रही है, लेकिन कानूनी पेच फंसा है तो सबसे पहले उनको कानून से पेच से बाहर निकालना पड़ेगा, उसके बाद इन आंदोलन को और तेज करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं किस तरह से लड़कियाँ भी इस आंदोलन में बढ़ चढ़ के साथ लेती हैं, बहुत हजारों हजारों की संख्या में वहाँ पे छात्र थे, ठीक है ना, और शांतिपूर्ण ढंग से थे। फिर भी चूँकि सब कुछ सुनियोजित था, ऊपर का ऑर्डर था, तो उनको गिरफ्तार किया गया। लेकिन घबराना बिल्कुल नहीं है। आप जहां पर भी हैं, ट्विटर पर हैं तो ट्रेंड कीजिए। सभी छात्र, देखिए यही है, सभी छात्र छात्राओं से निवेदन है कि सभी लोग सोशल मीडिया पर कैंपेन चलाएं, हैशटैग DilipKumarkorihaKaro, देख सकते हैं यहाँ पर है। उसके बाद बिहार दरोगा सीबीआई की जांच करो, ओएमआर और ये जो कार्बन कॉपी है उसको जा, जारी करना बेहद जरूरी है। ये देखिए बहुत ही जो पास कर गया उनके लिए, जो फेल कर गया उनके लिए, यदि आपका ओएमआर और आंसर की नहीं जारी होता है तो more secrecy leads more conspiracy, इस चीज़ को आप जानिए क्या दिक्कत है आयोग को। और आयोग यदि ये कर देती तो इतना नौबत ही नहीं आता। फिलहाल सबसे पहले इनको करना है, उसके बाद आप जहाँ पर भी नेता हैं, संसद हैं, प्रतिपक्ष के लोग हैं, उनसे भी मिलिए। आप टीचर स्टूडेंट जो भी आपके पास है, कोचिंग संस्थान, उनसे मिलिए और इसके लिए मोरल और फिजिकल जो भी सपोर्ट हो इसके लिए जुटाइए। और ये आंदोलन तो अब और तेज होगा, सीधे तीर बिल्कुल सरकार के निशाने पर लगी है। जो आयोग है, जो मतलब कि जहाँ पे गड़बड़ियाँ हैं, आयोग हर एक चीज़ करती है, आप करने का भी सोचा है, लेकिन ओएमआर और आंसर की पर कभी कोई बात नहीं करती है। तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है। आप लोग निश्चिंत रहें, दिलीप जी ठीक है, लेकिन उनको रिहा करवाना जल्द से जल्द बेहद जरूरी है। इसके लिए जो भी चीज़ें हैं वो अपने टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट लगातार कर रहे हैं, उस अकॉर्डिंग आप लोग आगे बढ़ते जाइए।